नमस्कार आपका स्वागत है स्टाखोल्डर की यूटूब चैनल में आज के इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे एक ऐसी कमपनी का बिजनस जो कि आपको गैरेंटीट समझ में आ जाएगा इस वीडियो के एंड होने से पहले यह एक ऐसी कमपनी है जिसमें डॉली खन्ना ने भी फिलाल में अपना स्टेक एक पर्चेंट से जादा किया है और इस कमपनी का नाम है कंट्रोल प्रिंट लिमिटेड यह कंपनी प्रिंटर की मैनुफेक्ट्रिंग करती है इसके दो प्लांट है एक है नालगरा हिमाचल परदेश में और दूसरा प्लांट है गुवाटी आसाम में कमपनी के प्रोदक्स कुچ इस प्रकार से हैं कंटीनियूस इंक जेट प्रिंटर हाइ रिजूलिशन प्रिंटर Thermal Link Jet Printer, Thermal Transfer Over Printer, Larger Character Printer, Laser Printer Company का revenue इन सेग्मेंट से आया है Consumable and Spare Parts 136.24 करोड जो की printers के parts होते हैं दूसरा है Coding and Marking System 40.78 करोड यह company के products हैं जो की company sale करके income generate करती है Company अपनी services भी offer करती है जिससे उन्हें 26.45 करोड का revenue जनरेट हुआ है अब हम जानेंगे company की management के बारे में Company को Mr. बसंत कबरा ने अंशुल जोशी के साथ में start किया था Mr. बसंत कबरा company के CEO और Chairman है इन्हें industry का 30 साल से भी ज़्यादा का experience है इनका remuneration net profit के मुकाबले 4.35% है जो की एक decent है As per their market capitalization size यह जितना जादा होता है उतना company के लिए खराब संकेत होता है मतलब कि company के promoter को खुद की company के business पर ही भरोसा नहीं है इसलिए वा company से ज़्यादा से ज़्यादा salary विड्ड्रियू कर रहे है Company जो product offer करती है उसकी demand future में भी बढ़ती रहेगी Company का currently market share है 18.5% industry के अंदर Company का strong national network sales है जो की 11 branches से all over India और 360 से भी ज़्यादा शहरों में इंडिया के अंदर ये company अपने product को distribute करती है ये company एक best play है for आत्म निर्बर भारत क्योंकि इस company को उससे बहुत benefit मिलेगा अब हम जान लेते हैं company के कुछ key important ratio Company का price to earning ratio 17 का है इसका मतलब यह होता है कि एक रुपे की कमाई के पीछे investor आज company को 17 रुपे देने को राजी है Company का ROE वहीं पे 14.1% का है Company का ROCE 17.5% का है जो की अच्छा माना जाता है Company के operating cash flow भी अच्छे से बढ़ रहे हैं जो की 2018 में 14 करोड थे जो की अब बढ़ बढ़ कर 38 करोड हो गए है Operating cash flow हमें यह बताता है कि company ने पूरे साल में जो business किया है उससे उसने net कितना cash generate किया Operating cash flow को हमें profit से भी जादा importance देना चाहिए क्योंकि ऐसा हो सकता है कि company profit तो का generate कर पा रही है लेकिन उस profit को cash में ही convert नहीं कर पा रहे है अगर आप लोग चाहते हैं कि हम company का valuation का part भी discuss करें तो आप हमें comment करके ज़रूर बताए ताकि हम अगले वीडियो में इससे भी consider करें आपका मुल्यवान समय देने के लिए धन्यवाद हमारे इस वीडियो को जादा से जदा लाइक करें और इस वीडियो को share करके इंडिया में financial awareness को फैलाने में हमारी मदद करें सब्सक्राइब करें स्टाउक होल्डर यूटूब चैनल